Welcome friends, सुस्वागतम दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे, आपको विस्तार से बताएंगे pcod क्या होता है, pcod के कैसे लक्षण पता करें, pcod को कैसे ठीक करें, pcod में कैसे प्रेग्नेंट हो, pcod में क्या क्या दिक्कतें होती हैं, pcod में कौन कौन सी दवा खाना चाहिए, pcod में क्या क्या नहीं खाना चाहिए, सभी के बारे में विस्तार से वीडियो में बताएंगे। अगर आप एक डॉक्टर हैं, पेशेंट हैं, तो इस वीडियो को लास्ट देखना, बहुत ही यूजफुल होने वाला वीडियो है pcod से संबंधित। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, बात करते हैं डिटेल्स में pcod क्या होता है। तो pcod या pcod को पॉलीसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम बोलते हैं। एक महिला में होने वाली समस्या होती है जिससे अंडू अंडवाहिनी में ग्रंथियां बढ़ जाती हैं, ठीक से एक से अधिक अंडेदानी में बढ़ जाती हैं ग्रंथियां, और उसको हार्मोनल असंतुलन होता है, जिसके कारण से मानसिक धर्म में अनियमितता, यौन रोगों की बढ़ती संभावनाओं में दिक्कत होती है, जैसे कि जैसे मेंसेज में पीरियड में दिक्कत होना, पीरियड के घट के आना, पीरियड का बढ़ कर के आना, ये होता है हार्मोनल इशूज़ के कारण। हार्मोनल असंतुलन, जब शरीर के जो हार्मोनल होते हैं जैसे एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन या मेल हार्मोन टेस्टोस्टेरोन अधिक हो जाते हैं या एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन की समस्या होती है, तो उस कंडीशन में सबसे ज़्यादा दिक्कत देखी गई है। pcod में जब किसी महिला को pcod होती है तो सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है उसको pregnancy conceive करने में। लेकिन इस वीडियो में हम बताएंगे आसानी से उसकी pcod ठीक हो सकती है। डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं वो, ठीक है। pcod के बारे में पूरी जानकारी बताएंगे। अब बात करते हैं कि pcod को कैसे ठीक करें। तो pcod का उपचार चिकित्सक द्वारा निर्धारित किया जाता है, डॉक्टर के द्वारा निर्धारित किया जाता है। आमतौर पर डॉक्टर आपके लिए दवाइयाँ बता देते हैं और आहार, व्यायाम, एक्सरसाइज करने की सलाह ज़रूर देते हैं, ठीक है। और इस एक्सरसाइज हुआ, मेडिसिनें हुई, इन सब एक्सरसाइज और medicine से प्रॉब्लम से ख़त्म हो जाती हैं। अब बात करते हैं कि मान लीजिए आप मैरिड हैं और आपको जल्दी से pregnancy conceive करना है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए pcod के टाइम में। कि जब भी आपको pcod हो तो आप एक अपने इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट गायनोलॉजिस्ट डॉक्टर की रेख देख में रहें, ताकि वो आपको टाइम टू टाइम गाइड करती रहें और आपकी pregnancy conceive हो सके। देखिए pcod में आपको एक अपने नज़दीकी डॉक्टर से, इनफर्टिलिटी डॉक्टर से या सेंटर में जाकर के कांटेक्ट करना होता है, ठीक है। और जब आपको मेंसेज आते हैं तो कुछ इसमें दवाइयाँ दी जाती हैं, आगे बताएंगे कौन कौन सी दवा दी जाती हैं। तो pcod में जब पीरियड आएंगे तो कुछ medicine दी जाती हैं जो कि आपके नज़दीकी डॉक्टर के रेख देख में दी जाएंगी, ठीक है, एक अच्छे गायनोलॉजिस्ट के बारे में। तो वहाँ पर जब पीसी pcod की समस्या होगी तो उसमें मेटाफॉर्मिन टेबलेट आती है, ठीक है, और हार्मोनल की टेबलेटें आती हैं कुछ, और एक टेबलेट आती है ओवरऑल एल करके आती है। इन सब टेबलेटों का डॉक्टर गायनोलॉजिस्ट प्रयोग करते हैं। जब इन सब टेबलेट का डॉक्टर प्रयोग करते हैं तो प्रेगनेंसी जल्दी से जल्दी कंसीव होती है। और हर मंथ में कुछ टेस्ट होते हैं, ब्लड टेस्ट, शुगर, डायबिटीज, ठीक है, और थायराइड और बीटा एचसीजी का टेस्ट कराया जाता है। तो उस कंडीशन में सबसे ज़्यादा रिस्क नहीं रहता है और अच्छी प्रेगनेंसी कंसीव हो सकती है। तो अगर आपको भी PCOD की समस्या है तो आप इन सभी medicine का प्रयोग कर सकते हैं अपने नज़दीकी डॉक्टर की रेख देख में। मेटाफॉर्मिन टेबलेट आती है, सुबह शाम दी जाती है खाना खाने के बाद में। और बहुत सारी दिक्कत है, मेंसेज ही नहीं आ रहा है तो ओवरऑल एल दी जाती है, जो कि इस टेबलेट का प्रयोग किया जाता है। डेली रात में पीरियड के पाँचवें दिन से स्टार्ट की जाती है और लगातार 21 दिन तक खाई जाती है। तीन मंथ का इसका कोर्स होता है, उसके बाद में हंड्रेड परसेंट इसका रिजल्ट मिलता है। तो I hope, उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो समझ में आया कि कैसे प्रेग्नेंट हुआ जाता है PCOD में और किन डॉक्टर को दिखाना चाहिए, कौन कौन से टेस्ट होते हैं, ठीक है, हार्मोन्स की वजह से दिक्कत होती है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो समझ में आया। अगर वीडियो समझ में आया तो लाइक करना, कमेंट करना, दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।